नमस्कार दोस्तों, welcome to our channel Above All Rounder. आज मैं आपके सामने एक ऐसी मोटिवेशनल video लेकर आया हूं जो उन लोगों के लिए एक मोटिवेशन है जो लोग अपना उत्तराखंड में के लोग हैं जो अपना रोज़गार खो चुके हैं और साथ में वो अब बहुत हताश हैं। उन लोगों के लिए ये मोटिवेशनल video है कि वो किस तरह से उत्तराखंड में ही अपना रोज़गार कर सकते हैं। और मैं आज यहाँ गौजाना गाँव में भगवती प्रसाद कंसवाल जी के खेत में आया हूँ। इन्होंने बागवानी जो कर रखी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इनकी बागवानी है और यहाँ पे लगभग ये एक हेक्टेयर की ज़मीन है जिसमें कि सरकार द्वारा दी गई सहायता राशि एक डेढ़ लाख रुपए है और इनकी अपनी पचास हज़ार रुपये अपनी स्वयं की राशि है। दो लाख रुपए की लागत से ये एक हेक्टेयर ज़मीन में इन्होंने बागवानी कर रखी है, वो हम आपको दिखाएंगे और चलते हैं फिर अंदर। हम आज गौजाना गांव में भगवती प्रसाद कंसवाल जी के साथ खड़े हैं और ये इनकी धर्मपत्नी हैं। तो अब हम इनसे यहाँ पे इसलिए आए हैं इनसे जानने के लिए कि यहाँ पर इन्होंने लॉकडाउन के दौरान कई लोग बेरोज़गार हो गए थे जिन्होंने कि अपना रोज़गार खो दिया। कई होटल के बिज़नेस में थे, कई ट्रैवल के बिज़नेस में थे, तो उन्होंने अपना रोज़गार खो दिया। तो ये हमारे जो गांव के हमारे भतीजे हैं, ये हमारे उनके लिए एक बहुत बड़ा उदाहरण है जो लोग हताश हो चुके हैं और जो उन्होंने अपनी नौकरी गंवा दी है और वो सोच रहे हैं कि अब हम क्या करें, हमारा रोज़गार कैसे चलेगा। तो अब आज हम इनसे जानेंगे कि इन्होंने इस दौरान किस तरह से एक प्रेरणा लोगों को दी है कि अपना स्वयं का रोज़गार स्थापित करके, वो भी गांव में ही, गांव में किस तरह अपना स्वयं का रोज़गार स्थापित किया है और साथ में दिखाया है कि अगर आदमी कर्मठ हो तो वो कुछ भी कर सकता है, कहीं भी उसकी हार नहीं हो सकती, इसलिए उसको मेहनत से कभी भी पीछे नहीं भागना चाहिए। तो भगवती प्रसाद जी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपने जो ये यहाँ पे शुरू किया है खेती बाड़ी का, ये आपने जो फेंसिंग वगैरह लगा रखी है, तो इसमें आपने किस तरह से, आपने क्या सोचा, आपके कैसे आइडिया आया दिमाग में, कैसे करना चाहिए?
ये मैंने सोचा कि जो हिमाचल प्रदेश है वो आज देश, पूरे देश को, पूरे हिंदुस्तान को फल दे रहा है।
हम्म हम्म
अगर हम जो हैं एक छोटे से ये के खेत बहुत बंजर पड़े हुए थे और हमने कहा कि जो है इन बंजर जो खेत हैं इनका उपयोग करके और यहाँ पे फलों का उत्पादन करके हम अपनी आजीविका भी चला सकते हैं और अपने लिए जो हम बाज़ार से लाते हैं सड़े पके सेब या अन्य फ्रूट लाते हैं, उससे अच्छा हम अपने फ्रूट का अपने परिवार के लोगों को अपने पास गांव के बाज़ार में बेच सकते हैं और इससे एक आर्थिकी भी बढ़ेगी और अच्छे फल भी लोगों को मिलेंगे।
हम्म हम्म। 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 बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बताया। आप मुझे ये बता सकते हैं कि आपने जब ये शुरू किया तो क्या आपके कभी ऐसा लगा कि मैं ये कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, या किसी को, किसी ने आपको ये बताया कि रास्ता कि किस तरह से ये कर, करना चाहिए? सॉरी।
हाँ, वो उद्यान विभाग में एक मैडम हैं, वो प्रभारी हैं वहाँ की, नंदगांव की, शीला शुक्ला मैम, तो उन्होंने मुझे कहा था कि ये सेब के पेड़ लगाए, ये अन्ना वैरायटी जो है इस क्लाइमेट के लिए है।
हम्म हम्म। हम्म।
और अभी मैंने आप, जो दिखाया आपको अभी मैंने कम से कम सौ गड्ढे तैयार कर रखे हैं, वहाँ सौ पेड़ कम से कम आम के लगाऊंगा।
अच्छा अच्छा।
और अच्छी क्वालिटी के पेड़ लगाऊंगा ताकि जो है जो तीन साल बाद मुझे जो है फल देना शुरू कर देंगे शुरू कर देंगे।
हम्म। अच्छा अच्छा।
जी।
तो ये जो जैसे आपने अभी ये सेब के पेड़ लगा रखे हैं यहाँ पर, तो ये कितने सालों बाद ये फल देने लायक होंगे ये?
ये तीन साढ़े तीन चार साल बाद फल देना शुरू होंगे।
अच्छा, तीन साढ़े तीन साल बाद ये फल देंगे।
जी।
तो आपकी ये मेहनत ज़रूर रंग लाएगी। दूसरा मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि जो लोग उत्तराखंड के कई भाई लोग हैं जो कि होटल या ट्रैवल के बिजनेस में थे और उन्होंने अपना रोज़गार खो दिया, तो उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, किस तरह से उनको एक प्रेरणा देना चाहेंगे कि वो हताश ना हो और वो भी अपना कुछ इस तरह का कुछ कर सकते हैं कि वो अपना रोज़गार उत्तराखंड में अपने गाँव में ही स्थापित कर सकते हैं?
मैं तो चाहता हूँ कि मैं उनके लिए मेरा एक मैसेज है कि पहाड़ में असीम संभावनाएं हैं।
हम्म।
यहाँ पे जो है कई फसलें ऐसी हैं जिनको न पानी की ज़रूरत पड़ती है और ना हल की ज़रूरत पड़ती है और उन उनके जो कीमत है बहुत अच्छे बहुत अच्छी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मार्केट रेट जो है उनका बहुत अच्छा है।
हम्म।
एक तो हमारे उसमें कहते हैं जखिया, आपने दिल्ली वगैरह बम्बई वगैरह यहाँ से जाता है, वो दो सौ रुपये किलो दिल्ली में जखिया है।
हम्म। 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 दो सौ रुपये किलो दिल्ली में जखिया है। हाँ हाँ।
अगर उसका उत्पादन, उसके लिए ना हल की आवश्यकता पड़ती है ना पानी की आवश्यकता पड़ती है, सिर्फ जो है उसमें हल्की सी मेहनत लगती है उसमें।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसका अगर हम उत्पादन करें, चौलाई का उत्पादन करें, चौलाई।
हम्म। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ रोकना चाहूँगा यहाँ पर कि जैसे कि हम उदाहरण के तौर पर जखिया को ही ले लेते हैं कि अगर आपको जखिया की खेती करने का मौका मिले और सरकार से आपको इसकी सहायता भी मिले कुछ, तो आप जखिया की खेती करना चाहेंगे।
जी। जी।
आप आप देखते हैं शहर में दो सौ रुपये किलो जखिया मिल रहा है, तो आप किस रेट पर मार्केट में बेचेंगे ताकि लोगों को वो सही दाम पे भी पहुंच जाए और अच्छी क्वालिटी का ऑर्गेनिक जखिया मिले?
मैं ये कह रहा हूँ कि जब हम अधिक मात्रा में प्रोडक्शन करेंगे तो उसके रेट अपने आप ही कम हो जाते हैं।
हम्म। अच्छा अच्छा।
और लोगों को 200 के बजाय नहीं, उनको जो है साठ सत्तर रुपये किलो, पचास रुपये किलो में मिल जाएगा। और पचास रुपये किलो जो है, पचास साठ रुपये किलो जो है, एक अच्छी क्वालिटी की बासमती भी जो है उसका रेट भी यही है।
हम्म। हम्म हम्म
तो हम मतलब जख्या की कीमत पे जो है अपने बासमती चावल खा सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म
तो कहने का मतलब ये है कि पहाड़ों में जो है रोज़गार की अगर कोई मेहनत करना चाहे, यहाँ पशुपालन का है, पशुपालन में पचास रुपये किलो, पचास रुपये का आधा किलो दूध जो है हम थैली वाला लेते हैं, किसी भी कंपनी का हो, और उसकी किसी की नौ दिन की वैलिडिटी है, किसी की एक महीने की वैलिडिटी है, किसी की तीन महीने, किसी की नौ महीने की तक की वैलिडिटी है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसमें कितना केमिकल मिला होगा वो तो वही जाने, लेकिन जो शुद्ध दूध अगर हम पचास रुपये लीटर दे सकते हैं तो मैं समझता हूँ कि लोगों का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और लोग जो हैं स्वस्थ भी रहेंगे और लोगों की इनकम भी होगी, रोज़गार के साधन भी बढ़ेंगे।
हम्म। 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 अच्छा, ऐसा कोई विचार आपने सोचा है कि गांव के कुछ लोगों को लेके आप इस तरह से शुरू एक एक नया एक अभियान शुरू करें कि जिससे गांव के और लोग भी जुड़ें और एक मतलब इस तरह से कुछ ऐसे ही कर सकें कि उनको एक रोजगार का मौका भी मिले और साथ में आ, उनकी सहायता भी हो पाए?
अभी तो मेरा एक एक ही प्रयास ये है, ये प्रयास है कि इसको लोग जब देखेंगे कि इससे इनको कुछ लाभ हो रहा है तो तो, तो लोग अपने आप ही जो है जुड़ेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और जब इससे इससे जो है अगर ये यही जो जो मेरा प्लान है ये अगर जो है सक्सेसफुल नहीं होता तो लोग अपने आप ही जो है हताशा की भावना पैदा जाती है।
हम्म। नहीं नहीं, उम्मीद है आपका ये प्लान सक्सेस होगा क्योंकि आपने मेहनत बहुत करी। हम देख सकते हैं आपने इतनी फेंसिंग यहाँ पर लगाई है और ये सारा आपने यहाँ पर ये ठीक किया है और ये सारे यहाँ पे आपने जगह जगह पर ये सेब के पेड़ लगाए हुए हैं। तो ये हमारी तो आपके साथ शुभकामनाएं हैं कि ये अच्छा आपका रोजगार चले और ताकि ये शुभकामनाएं इसलिए भी हैं कि क्योंकि जो लोग हताश हो चुके हैं, जो लोग रोजगार उनका जा चुका है, उनको एक प्रेरणा मिले। तो उनको सबसे बड़ी ये चीज़ है कि उनको प्रेरणा मिले और वो हताश ना हो बिल्कुल भी, वो भी अपना काम कर सकते हैं, अपने गांव में अपने खेत में कर सकते हैं जो बंजर पड़े हुए हैं, पर मेहनत से जी ना घबराएं। अच्छा, मैं आपसे एक चीज़ और पूछना चाहूँगा कि आ, आपके जो है आ, मतलब मिसेज हैं यहाँ पे, तो आप किस तरह से उन्होंने आपको सपोर्ट किया कि आप मतलब इस तरह का कर सकें, या मतलब किस तरह से मॉरली सपोर्ट आपको मिला, या किसी को उन्होंने कुछ आपको सजेशन कुछ आइडिया दिए कि इस तरह से भी आप कुछ कर सकते हैं, मतलब आप क्या कहना चाहेंगे?
सब कुछ उन्हीं का है जी, आइडिया भी उन्हीं का है, एयरटेल भी उन्हीं का है।
<laughs> अच्छा अच्छा।
हाँ, सारा कुछ जो है जब मैं सारे सुझाव उन्हीं के हैं, लगभग लगभग पूरा साथ देती हैं, साथ देती हैं पूरा गड्ढा खोदने से लेके ये पत्थर जो आपने देख ये दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे,
हम्म। तो आपको पूरा साथ देती हैं इस काम में? हम्म। हम्म हम्म हम्म।
बड़ा वाला पत्थर।
हम दो, दोनों हम हम दोनों ने निकाला ये पत्थर, ये यहाँ लग गया था खेत में।
अच्छा अच्छा। हाँ, क्योंकि ये बड़े बड़े पत्थर होते हैं खेतों में, ये भी साफ करने होते हैं।
हाँ जी जी हाँ, साफ करने होते हैं,
अच्छा अच्छा।
नहीं तो इनकी जड़ें कैसी फैलेगी फिर।
इसकी इसी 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 कटाई कटाई करना होता है, इसमें घास ना उगे तो ये ये काम इन्हीं का है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। अच्छा, तो आपको क्या लगता है कि मतलब जो ये इनकी प्रयास है, जो कोशिश है, वो एक दिन रंग लाएगी, सफल होगी?
ये तो लग ही रहा कि <laughs> लाएगी रंग लाएगी।
अच्छा अच्छा। तो आपका पूरा मतलब इसमें इनका सपोर्ट है कि पूरा आप इनको मदद कर रहे हैं?
मेहनत तो सपोर्ट तो पूरा है।
अच्छा अच्छा, ठीक है।
हाँ, कह रहे कि
तो आप आप कुछ कहना चाहेंगे और कि लोगों के लिए जो कि और महिलाएं जो हैं जो अपने पतियों को किस तरह से सपोर्ट करें, किस तरह से मतलब उनको प्रेरणा दे कि वो भी अपना काम कर सकते हैं, गांव में खेती बाड़ी कर सकते हैं?
कर सकते हैं सब कर, कर सब सब कर सकते हैं ये काम तो महिलाओं <laughs> यही है कि बस अपना वो करते रहो, मेहनत करते रहो, मेहनत से जीना।
हाँ, महिलाओं के लिए, उत्तराखंड की महिलाओं के लिए कोई मैसेज? अच्छा, मेहनत करते रहे, मेहनत से जीना चुराएं। ठीक है। तो भगवती प्रसाद जी, आपने जो है हमें ये पूरा अपना बगीचा दिखाया है जिसमें सेब के और आपने जो आम के पेड़ लगाए हैं, कुछ आम के पेड़ यहाँ पे आपने देख सकते हैं हम आपने लगाए हैं जिन पे कि ये आम आ रखे हैं।
जी
और ये कौन सी किस्म का आम है ये?
ये दशहरी है, दशहरी दशहरी है।
अच्छा, ये दशहरी आम है। हाँ, तो ये काफ़ी मीठा होता है दशहरी आम, और आपने ये पूरा ये उगा रखा है यहाँ पे, आम ही आम लगे हुए हैं।
जी जी।
और ये बहुत बढ़िया है जो आपने यहाँ पे उगा रखा है, और ये रोज़गार का एक अच्छा साधन है कि गाँव में ही आप आम के खेती कर सकते हैं।
अच्छा, तो ये ये आपने ये कट्टा क्यों लगा रखा है यहाँ पर?
ये बंदर बंदर जो है आम को तोड़ते हैं ना तो इसको ढकाने आम को ढकने के लिए हमने इसको लगाया हुआ है।
हाँ। अच्छा अच्छा, तो ताकि ये बंदर इससे भाग जाए, डर डर जाए।
जी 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 जी।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ये मतलब गांव का देसी नुस्खा है, घरेलू प्रयास है, जिससे कि ये आप बंदर यहाँ पर नहीं आएगा और वो यहाँ से भाग जाएगा। तो ये इन्होंने मतलब एक घरेलू नुस्खा आजमा रखा है, तो बहुत ही अच्छा है ये। और ये आम आपके बहुत अच्छे हैं, ये हम भी सोच रहे हैं कि आप मार्केट में से लेने से बढ़िया है कि आपसे ही लें, ताकि जब ये आम पक जाएंगे तो आप आप भी हमें एक कट्टा आम देना और जो भी मार्केट में जो पैसे होंगे वो हम आपको दे देंगे, ताकि आपका भी घर बैठे बैठे कुछ मुनाफा हो जाए और हमें भी जो है स्वादिष्ट आम जो है अपने गांव के खाने को मिले। वाह भगवती प्रसाद जी, ये आपने एक पानी का टैंक देख सकते हैं हम यहाँ पे जो आपने लगा रखा है, ये लगभग कितने लीटर का है ये?
ये पाँच हज़ार लीटर का है सर।
अच्छा, तो इससे क्या मतलब आप करते हैं इस पानी के टैंक से?
ये बरस हम केवल बरसात का ही पानी यूज़ करते हैं।
अच्छा अच्छा,
और बरसात का पानी जो छत का पानी है वो इसमें भर जाता है और वो मेरे सेब और आम के बागवानी के काम आता है।
हाँ। अच्छा, ये पानी रेन हार्वेस्टिंग के द्वारा, वाह वाह, ये भी एक मतलब बहुत बड़ा उदाहरण है।
केवल रेन हार्वेस्टिंग।
देखिए, लोग पानी के मूल्य नहीं पहचानते, पानी की कीमत नहीं पहचानते, लेकिन देखिए इन्होंने रेन हार्वेस्टिंग के द्वारा यहाँ पर बरसात का पानी जमा करके इसको सिंचाई के लिए इस्तेमाल किया है। देखिए ये भी एक बहुत बड़ी अच्छी एक पहल है लोगों को पानी की कीमत पहचानने के लिए कि पानी की कीमत कितनी अच्छी है और उसका हम कैसे सदुपयोग कर सकते हैं अपने बगीचों के लिए। तो भगवती प्रसाद जी, बहुत अच्छा आपने ये कर रखा है, हम बहुत मतलब खुश हुए और अपने जितने भी ऑडियंस हैं हम उन्हें बताएंगे कि एक पानी की कीमत को समझें और वो भी ऐसे रेन हार्वेस्टिंग में अपना जो है वो बना सकते हैं पानी का टैंक और अपने खेती कर सकते हैं उसमें सिंचाई वगैरह। आपने यहाँ पे कुछ गड्ढे दिखाए, तो हमने देखे कि वहाँ पे आप मतलब कुछ आप चलते हैं थोड़ा सा यहाँ पे देख के, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि आपने कुछ यहाँ पे कुछ गड्ढे किए हुए हैं जहाँ पे आप ये आम के पेड़ लगाएंगे।
जी। आम के पेड़।
ये ये गड्ढे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आम के पेड़ लगाएंगे और ये लगभग देख सकते हैं हम सारी तरफ ये गड्ढे ही हैं, तो इसमें आप आम के पेड़ लगाएंगे। तो इसमें कोई आप आपने ये सारे खुद अपने खरीदे हैं या कुछ मतलब सरकार ने आपको सब्सिडी वगैरह दी है इसमें?
सरकार ने अभी तो गड्ढे मैंने स्वयं बनाए हैं और पेड़ भी स्वयं लगाऊंगा।
हाँ। हाँ।
और परंतु ये ये जो आ, सिर्फ इस चैन के लिए जो है वो सरकार से वो जो है उद्यान उद्यान विभाग से उस सहायता मिली थी।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा, ठीक ठीक।
हम्म।
तो इसमें जो आपने जो इस पे सरकार की तरफ से कोई अंशदान आपको कोई सपोर्ट?
सिर्फ उसके लिए चैन फेंसिंग के लिए सपोर्ट मिला है और अभी तो पौधों के लिए अभी कुछ नहीं है।
हाँ।
हाँ हाँ नहीं हाँ।
अच्छा, पौधों के लिए कुछ नहीं है। देखिए हमारी भी जो सरकार में प्रशासनिक अधिकारी जो हैं उनसे ये अपील है कि ऐसे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि वो लोग अपना रोज़गार खुद स्थापित कर पाएँ और वो लोग जो उनका रोज़गार चला गया है वो लोग अपना काम खुद कर सकते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी सहायता जो मिल पाए तो ताकि वो अपना कर पाएँ। तो इन्होंने देखो अपने प्रयास से ये सब कुछ किया है, अपनी मेहनत, इनकी मेहनत है और इनकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी। तो अंत में आप कुछ और कहना चाहेंगे ऑडियंस से हमारे?
बस मैं यही कहना चाहता हूँ उत्तराखंड वासियों से कि सब मेहनत ही सफलता की कुंजी है।
हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, मेहनत ही सफलता की कुंजी है। और जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तराखंड के लोग बहुत मेहनती होते हैं, वो कभी भी अपने मेहनत से और कर्मठता से कभी भी जी नहीं चुराते हैं। बस उनको एक बार याद दिलाना हमारा प्रयास था कि उनको एक बार याद दिलाएं कि वो बहुत मेहनती और लगनशील होते हैं और उस पर बने रहें और आगे इस तरह का प्रयास वो भी कर सकते हैं और निराश होने की ज़रूरत नहीं है। रोज़गार जो है आप अपना खुद कर सकते हैं। मैं अंत में आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा, आपने हमारे इस video को देखा अंत तक। और साथ में मैं आपको ये भी सज-, आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर दबाएं।